नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ सभी प्रिय दर्शकों का। सूर्य का वृश्चिक राशि में गोचर हो रहा है। सूर्य अपनी नीच राशि को छोड़कर, तुला राशि को छोड़कर मित्र मंगल की राशि में प्रवेश करेंगे 16 नवंबर 2022 दिन बुधवार को शाम लगभग सात बजे। वृश्चिक राशि जल तत्व की राशि है और इसमें राशि का आठवें नंबर पे हम इस राशि को देखते हैं। मंगल इस राशि का स्वामी है। मंगल और सूर्य में परम मित्रता है, दोनों एक दूसरे के मित्र हैं, अनुकूल हैं। भारतीय ज्योतिष की बात करें तो वृश्चिक राशि सभी राशियों में सबसे ज्यादा संवेदनशील राशि है। यह हमारे शरीर में तामसिक ऊर्जा को नियंत्रित करती है, साथ ही साथ हमारे जीवन की उतार चढ़ाव पर भी इसका विशेष प्रभाव पड़ता है। वृश्चिक राशि खनिज, भूमि संसाधन जैसे पेट्रोल, गैस, इंटरनेट, रत्न जो जमीन के नीचे से निकलते हैं उनका प्रतिनिधित्व करती है। दुर्घटना, चोट, सर्जरी, ऑपरेशन, चीर फाड़, कटना फटना, जलना, इन सब का भी प्रतिनिधित्व करती है। सूर्य का वृश्चिक राशि में गोचर जो होगा वो कुछ अच्छे तो कुछ बुरे परिणाम देगा, क्योंकि दोनों मिलकर साहस और पराक्रम योग बनाते हैं। जिनकी जन्म कुंडली में दोनों ग्रहों की स्थिति मजबूत होगी वहां तो ठीक है, जहां ये दोनों ग्रह बिगड़े होंगे जिसकी जन्म कुंडली में, वहां पर क्रोध, अहंकार, लड़ाई झगड़ा बढ़ सकता है, मारकाट बढ़ सकती है। तो कुछ गड़बड़ होने की संभावनाएं सबके साथ बनी हुई हैं, सभी राशि वालों के साथ। तो मेन परिणाम आपको जो देखने को मिलेंगे वो आपकी जन्म कुंडली और वर्तमान में गोचर कुंडली में ग्रहों की स्थिति के आधार पर। अब क्या प्रभाव पड़ेगा आपकी राशि पर ये हम जानते हैं आपकी राशि के अनुसार, और यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। और जो उपाय बताए जाए उन उपायों को कर लीजिएगा। ये उपाय लाल किताब के ऊपर आधारित होंगे, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि लाल किताब के उपाय जल्दी रिजल्ट देते हैं और सरल भी होते हैं। तो चलिए शुभारंभ करते हैं। सूर्य का यह परिवर्तन आपकी राशि के लिए क्या लेकर आ रहा है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी आप हमें जरूर फॉलो करें। आइए आपकी राशि के बारे में अब विस्तार से जानते हैं। मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए सूर्य आठवें भाव के स्वामी हैं और आपके ग्यारहवें भाव में यानी लाभ के भाव में जा रहे हैं। ग्यारहवें घर में सूर्य जब भी जाते हैं तो आपके पास दोस्तों की दोस्ती यारी निभाने का मौका होता है, दोस्तों का एक बड़ा समूह होता है। आपका जो लक्ष्य है, आप जो पाना चाहते हैं वो आपकी आंखों के सामने होता है। आपकी मित्र मंडली बहुत अच्छी होती है, आपके बॉस बहुत अच्छे होंगे, उनका सहयोग मिलेगा, आपके सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। आकर्षक दिलखुश इंसान होंगे, मानसिक तौर पर बड़े मजबूत होंगे, दूर दृष्टि रखेंगे, अपनी ज़िंदगी में नौकरी और व्यापार में ऊंचा मान सम्मान प्राप्त करेंगे, दूसरों की मदद करने में संकोच नहीं करेंगे, आपके पास मानवीय दृष्टिकोण होगा, आप अपना भी भला करेंगे और दूसरों का भी भला करेंगे। इस दौरान आपके बड़े भाई बहन, चाचा का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। अचानक से धन प्राप्ति की संभावनाएं दिखती हैं। व्यवसाय में पिछले दिनों की की गई मेहनत अब रंग लेकर आएगी। जो इन्वेस्टमेंट पहले किया था उसका अब फल मिलेगा। सूर्य की दृष्टि आपके पांचवें भाव पर रहेगी, इसलिए वैवाहिक जीवन में जो आपका थोड़ा सा खटपट हो सकती है, लेकिन आपके बच्चों की तरक्की होगी। बच्चे पढ़ाई लिखाई, नौकरी, परीक्षा कंपटीशन में आगे रहेंगे। आपके बच्चे कुछ ऐसा कर देंगे जिससे माता-पिता का नाम रोशन हो जाएगा। आपको आपकी संतान पर गर्व होगा, आपकी संतान आपका दिल खुश कर देगी। आप कार्यस्थल पर जहाँ नौकरी करते हैं, जहाँ व्यापार करते हैं, वहाँ पर सब कुछ बढ़िया कर देंगे, इतना दिमाग लगाएंगे। आप सभी के साथ बातचीत करेंगे, तालमेल बिठाएंगे और एक सही फैसले लेंगे। आपके संबंध जो है सभी के साथ बढ़िया बने रहेंगे। आप रिश्तों को फिर से जिंदा कर देंगे, मरे हुए रिश्तों को जिंदा कर देंगे। आप किसी भी स्थिति में अपने आप को बदल लेंगे, जैसा वक्त होगा वैसे आप हो जाएंगे, जैसे लोग होंगे वैसे आप हो जाएंगे, जैसी दुनिया वैसे आप। कमजोर या दुर्बल अगर सूर्य आपकी जन्म कुंडली में हुआ तो आपकी कमाई में गड़बड़ हो जाएगी, आप लक्ष्यहीन हो जाएंगे और आपके साथ के लोग आपका साथ नहीं देंगे। बाकी जिनका भी सूर्य मजबूत है वो इस समय में बढ़िया लाभ कमाने वाले हैं। और थोड़ा सा पत्नी की सेहत का ध्यान रखिए, पत्नी के साथ वाद विवाद मत करिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। आपने वीडियो देखा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें और नीचे दिए गए लिंक्स हैं इन पर भी आप हमें सर्च कर सकते हैं और अपने मनपसंद एपिसोड देख सकते हैं। ज्योतिष से संबंधी किसी भी समस्या का हल पाने के लिए आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अपनी समस्या का हल पाएं और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराएं। हम और आप मिलकर एक नया सुनहरा दिन बनाएंगे जिसमें आपका भी फायदा होगा, आपके परिवार का भी फायदा होगा। ज्योतिष की मदद से मैं आपके सितारों को एकदम चमका दूंगा और आप अपनी मेहनत से अपने नाम का झंडा इस दुनिया में लहरा देंगे। तो देर किस बात की है, दिए गए नंबरों पर संपर्क करना ना भूलें और अपने भविष्य को, अपने परिवार के भविष्य को, अपने बच्चों के भविष्य को आज से ही सुंदर बनाएं। मांसाहार त्याग दीजिए, शाकाहारी की तरफ चले जाइए, घर में पैसों की कमी नहीं होगी। आप मीट मछली खाएंगे आपको तो मजा आएगा, लेकिन आपकी संतान को कष्ट होगा। धर्म कर्म ईश्वर में विश्वास रखिए, शाकाहारी रहेंगे, अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मकान में अगर कोई, जैसे होता है ना, मकान के साथ कोई पेड़ वेड़ निकल आता है पीपल वगैरह का, तो उसको विधिवत हटाइएगा।
आपको ससुराल में इज्जत मिलेगी, कई बार नहीं भी मिलेगी। कई बार ऐसा लगेगा कि ससुराल से इज्जत मिल रही है, कई बार बेइज्जती भी हो जाएगी। तो वहां पर लड़ाई झगड़ा मत करिएगा, झूठ वगैरह मत बोलिएगा। मछली नहीं खानी है, झूठ नहीं बोलना है, हरिवंश पुराण का पाठ करना है, गेहूं गुड़ और तांबे का दान करना है, ग्यारह मूली पत्तों समेत अपने सिरहाने रखकर, यानी जब आप रात में सोते हैं तो ग्यारह मूलियां ले लें पत्तों समेत, पतली मोटी जो भी हो, और उसको अपने सिरहाने रखकर सो जाइए और सुबह नंगे पैर मंदिर में चढ़ाएं जो आपके घर के आसपास हो, नहा धो के जाइएगा, आपके कष्ट दूर हो जाएंगे और बढ़िया हो जाएगा। और जो भी लोग संतान सुख चाहते हैं, वैवाहिक जीवन का सुख चाहते हैं, पति पत्नी का प्यार चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, कुंवारे हैं, तो मीट मछली का सेवन छोड़ दें, तभी उनके घर में संतान का जन्म या उनकी शादी होगी या पति पत्नी के बीच में प्रेम बढ़ेगा। वरना मीट मछली खाना आपकी संतान की तरक्की को नीचे लेकर जाएगा और आपके घर में कलह कलेश भी कर देगा। तो शाकाहारी पूर्ण रूप से बन जाइए और फिर देखिए आपका जीवन कितना शानदार हो जाता है। अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति बढ़िया है तो आप माल कमाने वाले हैं, देश विदेश से धन दौलत की वर्षा होने वाली है, आपको चिंता करने की कतई आवश्यकता नहीं है। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और ऐसे ही भगवान आपको खुशियां देता रहे। हरिओम, नमस्कार। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। आपने वीडियो देखा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें और नीचे दिए गए लिंक्स हैं इन पर भी आप हमें सर्च कर सकते हैं और अपने मनपसंद एपिसोड देख सकते हैं। ज्योतिष से संबंधी किसी भी समस्या का हल पाने के लिए आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अपनी समस्या का हल पाएं और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराएं। हम और आप मिलकर एक नया सुनहरा दिन बनाएंगे जिसमें आपका भी फायदा होगा, आपके परिवार का भी फायदा होगा। ज्योतिष की मदद से मैं आपके सितारों को एकदम चमका दूंगा और आप अपनी मेहनत से अपने नाम का झंडा इस दुनिया में लहरा देंगे। तो देर किस बात की है, दिए गए नंबरों पर संपर्क करना ना भूलें और अपने भविष्य को, अपने परिवार के भविष्य को, अपने बच्चों के भविष्य को आज से ही सुंदर बनाएं। नमस्कार।